बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम है आपका gull food secret में। कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे, सब भले चंगे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ bakray ke paye ki recipe. सुबह के नाश्ते में paya के सालन को तकरीबन सभी बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो आज मैं आप लोग के साथ बहुत ही सिंपल तरीका paya बनाने का शेयर करूँगी। तो अगर आपको आज की paya banane ki recipe पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Paya का सालन बनाने के लिए मैंने यहाँ पे bakray ke paye लिए हैं, जिनको मैंने कटवा कर अच्छे से नीम गर्म पानी के साथ धो लिया है। आप चाहें तो यहाँ पे bakray ke paye साबुत भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने इनको तीन तीन पीसेस में कटवा लिया है। तो अब हम इसको कुकर के अंदर ऐड करते हैं। Paya का सालन हम कुकर में बनाएंगे ताकि ये जल्दी बन जाए। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे एक खाने का चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट। लहसुन और अदरक का पेस्ट ऐड करने के बाद हम इसके अंदर प्याज ऐड करेंगे। तो आप चाहें तो इनके अंदर प्याज़ों को चार चार कट लगा कर ऐड कर दें या इस तरह रफली चॉप करके भी आप इसके अंदर प्याज ऐड कर सकते हैं। अब हम इसके अंदर मसाले ऐड करेंगे। तो मसालों में इसमें चला जाएगा डेढ़ चाय का चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। टेस्ट के मुताबिक हम इसके अंदर नमक ऐड करेंगे। नमक को चेक करने के बाद कम या ज़्यादा किया जा सकता है। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे एक चाय के चम्मच धनिया पाउडर। आप कुटा हुआ धनिया भी ऐड कर सकते हैं। और साथ ही मैं इसमें ऐड कर दूंगी आधी चाय की चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर का इस्तेमाल थोड़ा सा ज़्यादा करेंगे हम इसके अंदर। और आधी चाय की चम्मच ही मैंने इसके अंदर पिसा हुआ गरम मसाला ऐड किया है। साथ ही मैंने इसके अंदर हरी मिर्च और कटा हुआ टमाटर ऐड कर दिया है। अब हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे paya को गलाने के लिए। तो यहाँ पे मैंने दो गिलास के करीब इसके अंदर पानी ऐड किया है। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि मसाला जात जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाएं। मसाला जात अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम इसको वेट लगा देंगे। तो यहाँ पे कुकर को कवर कर देते हैं और इसको हम पंद्रह से बीस मिनट तक वेट लगा देंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पे पंद्रह से बीस मिनट में ये अच्छे से गल जाएंगे। पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं वेट को हिलते हुए। यहाँ पे फ्लेम को हम ऑफ कर देते हैं और इसका वेट जो है वो उठा देते हैं। तो यहाँ पे सारी स्टीम निकल चुकी है। अब हम इसको खोल के देख लेते हैं। तो कुकर का ढक्कन उठाते हुए एहतियात से खोला करें, क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा स्टीम होती है तो इस तरह जलने का ख़तरा होता है। तो यहाँ पे paya जो है वो हमारे अच्छे से गल गए हैं। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे ऑयल। तो मैंने यहाँ पे वन फोर कप ऑयल इसके अंदर ऐड किया है। ऑयल ऐड करने के बाद हम इसकी अच्छे से दो मिनट तक भुनाई करेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पे। दो मिनट हो चुके हैं paya को भूनते हुए। अब हम इसके अंदर दही ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने वन फोर कप इसके अंदर दही का ऐड किया है। दही बिल्कुल भी खट्टी नहीं होनी चाहिए। और इस बात का आपने ख्याल रखना है कि जब आपने दही ऐड करनी है तो फ्लेम को आपने बिल्कुल लो पे कर देना है, क्योंकि अगर आप फ्लेम को हाई फ्लेम के अंदर या मीडियम फ्लेम के ऊपर आप इसके अंदर दही ऐड करेंगे तो दही जो है वो फट जाएगा। तो जब भी आप दही ऐड करें सालन के अंदर तो फ्लेम को जो है वो बिल्कुल लो कर दिया करें, ताकि दही का फ्लेवर जो है वो चेंज ना हो, ना ही वो फटे। तो यहाँ पे दही ऐड करने के बाद दो मिनट तक और इसको पका लेते हैं।
दही के अंदर भी paya को दो मिनट के लिए अच्छे से भून लिया है। अब टाइम आता है ग्रेवी बनाने का, तो आपको जितनी ग्रेवी चाहिए हो आप उसके अंदर इतना पानी ऐड करें। मैंने यहाँ पे एक लीटर पानी ऐड किया है क्योंकि मैंने इसको पकाना है, इसका शोरबा जो है वो गाढ़ा करना है। तो गाढ़ा करने के लिए हमें इसको बहुत ज़्यादा पकाना पड़ेगा। तो यहाँ पे फिर पानी जो है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। तो इसको अब हम कवर करके पकने के लिए रख देते हैं। फुल कवर नहीं करेंगे, थोड़ा सा आप इस तरह खुला छोड़ दें और अब हम इसको पकने देते हैं। यहाँ पे इसको पकते हुए तकरीबन पंद्रह मिनट हो चुके हैं और शोरबा देखिए थोड़ा सा कम हो गया है और ये गाढ़ा भी हो गया है। आ, हम इसके अंदर कोई चीज़ भी ऐड नहीं करेंगे इसको गाढ़ा करने के लिए, सिर्फ इसको पका पका कर ही हम इसके शोरबे को गाढ़ा करेंगे। तो यहाँ पे इसको पकते हुए पंद्रह से सोलह मिनट हो चुके हैं और इसका शोरबा जो है वो अच्छे से गाढ़ा हो गया है। इतनी कंसिस्टेंसी हमें शोरबे की चाहिए। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे कटा हुआ हरा धनिया, क्योंकि हमारे paya जो है, छोटे paya, bakray ke paye जो है वो बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। हरा धनिया ऐड करते हैं। हरा धनिया ऐड करके इसको मिक्स करते हैं और अब मैं इसकी आपको फाइनल लुक दिखाती हूँ कि ये फाइनल में कैसे दिखते हैं। तैयार है मज़ेदार से bakray ke paye, बहुत ही simple तरीके से बहुत टेस्टी बने हैं। अगर सुबह के नाश्ते में कुलचों के साथ bakray ke paye मिल जाएं तो सुबहान अल्लाह, नाश्ता करने का मज़ा आ जाता है। तो आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ट्राई करें, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इस रेसिपी को शेयर करें। और अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को Subscribe करें बेल आइकन के साथ, ताकि आने वाली हर न्यू रेसिपी सबसे पहले आप तक पहुँचे। इसके अलावा आप मुझे instagram पर फॉलो कर सकते हैं, instagram का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। नेक्स्ट रेसिपी तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। मुझे भी अपनी दुआ में याद रखिएगा। खुदा निगहबान, अल्लाह हाफिज़।